गाउं का एक लड़का अपने पडिवार को चलाने के लिए मोटर साइकल पर सब्जी रखकर पुरे गाउं में बेचा करता था और आज जब लड़का गाउं में सब्जी पिचने जा रहा था तब उसके पिता उनके लिए चपल खड़िकर लाने को कहते हैं वो पिता से पानी लेकर गाउं में सब्जी बेचने के लिए निकल जाता है तभी लड़के को एक बड़े से घर की औरत रुकने के लिए आवास देती है और जब और सब्जी खड़ी दरी होती है तभी लड़के को घर की सीरी पर बैठी एक उदास लड़की दिखाई देती है जिसे देखते ही लड़का उसे पसंद करने लगता है इसलिए वो हर रोज सब्जी पेचने के बहाने आकर लड़की को देखा करता था और जब लड़का उसकी मांको सब्जी दे रहा होता है तब चुपके सब वो लड़की के फोटो खीच लेता है फिर वो जाकर अपने खेत में सोई हुए दोष से लड़की के बारे में बताता है जहां दोनों दोस्त प्लान बना कर एक मंदिर में जाते हैं जहां लड़की रोज पुजा करने आती थी तब लड़के का दोस्त उसे बात करने के लिए उसे जवरदस्ती भेज देता है और जब लड़का लड़की से अपनी बात बता रहा होता है, तभी वहाँ पर लड़की का भाई आ जाता है, जो लड़के के सारी बात सुनने के बाद उसे एक थपर लगा देता है, अब अगले दिन जब लड़की मंदीर जा रही होती है, तभी उसका भाई मंदीर जाने से उसे मना करता है लेकिन भाई के मना करने पर भी लड़की मंदिर चली जाती है पाट्टू के लिए कमेंट करें